नमस्कार। जैसा कि आप सब लोगों ने सुन लिया होगा, नहीं सुना होगा तो सुन लीजिए। देखिए आर ओ आर ओ की जो 11 फरवरी को परीक्षा आयोजित की गई थी, उसको कैंसिल कर दिया गया है। अभी थोड़ी देर पहले ही जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है कि 11 फरवरी 2024 को हुई जो समीक्षा अधिकारी की परीक्षा है उसको निरस्त कर दिया गया और साथ ही इन्होंने ये भी प्रॉमिस किया है कि हम छः महीने के अंदर इसको करवाएंगे, ठीक है। और साथ ही जिन लोगों ने परीक्षा से छेड़छाड़ की, paper leak करने में खिलवाड़ किया, उनके साथ भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन देखिए यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं। पहली चीज़, इस तरह की जो घटनाएं होती हैं, जैसा कि यूपी पुलिस का paper leak हो गया, उसको कैंसिल करना पड़ा। ऐसे में क्या होता है कि हम सब लोग तैयारी करते हैं, कोई एक साल से तैयारी कर रहा है, कोई दो साल से तैयारी कर रहा है, कोई पाँच साल से तैयारी कर रहा है। बट सरकार को ऐसे लोगों से ज़रूर निपटना चाहिए जो इस तरह की का खिलवाड़ करके लोगों के जो aspirants हैं उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करते हैं, ठीक है, उनसे ज़रूर निपटना चाहिए और इसकी एक पूरी इंक्वायरी करानी चाहिए। जो भी इस तरह से इसमें लिप्त हैं उनके खिलाफ सख्त कार्यवाही करनी चाहिए, जिससे भविष्य में इस तरह की घटनाएं ना हों। हाँ, यहाँ पर एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि जैसे आयोग है, हम सभी जानते हैं कि वो संवैधानिक संस्था है और साथ ही एक स्वायत्त निकाय भी है, और ये उम्मीद की जाती है कि उसमें सरकार का जो इंटरफेयर ना रह के आयोग एक स्वायत्त तरीके से अपने हिसाब से काम करेगा। तो ये ट्वीट जो भी आया है, ये ट्वीट सरकार ट्वीट सरकार की तरफ से किया जाना कहाँ तक सही है, ये आप लोग बताइएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि ये ट्वीट आयोग को करना चाहिए था, ना कि सरकार को। क्योंकि हमेशा ये उम्मीद की जाती है कि जो आयोग है वो एक स्वायत्त संस्था है और वो सरकार की इंटरफेयर के बिना काम करेगा, ठीक है। तो <clears throat> खैर, बाकी उम्मीद करता हूँ कि आर ओ आर ओ की परीक्षा जल्द होगी और इस बार paper leak जैसी कोई संभावनाएं नहीं होंगी, जिससे कि हम लोग अच्छे से तैयारी करें। और ध्यान रखिए, आगे से आप रेगुलर जो है क्लास लीजिए। मेरी भी जो current affairs की इस पे क्लास चलती है इस चैनल पे, वो चैनल पे चलने वाली क्लास आज से आर ओ आर ओ के लिए भी जो है होगी। तो current affairs का जो एक साल का रिवीजन कराया जा रहा है उसको आप देखिए और आर ओ आर ओ की तैयारी में भी जुट जाइए, क्योंकि अगर छः महीने के अंदर करवाने का आ, के लिए प्रॉमिस किया गया है तो हमें इसको एक पॉजिटिव वे में देखना चाहिए कि हमारे पास और टाइम मिला है और जो हमारी तैयारी थी हमने उस तैयारी को और ज़्यादा धार देनी है, ठीक है। तो धन्यवाद।